रक्षाबंधन पर्व पूरे देश में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाई जा रही है। इसी कड़ी में एक फौजी का बहन ने इस साल अपने फौजी भैया की कलाई पर राखी नहीं बांध पाई, जिससे बहन काफ़ी दुखी है। ये वाकया बांका जिले के अंतर्गत Barahat प्रखंड के गोविंदपुर गांव की है, जहां पर ये चर्चा बड़े जोरों शोरों से चल रही है। वहीं बहन लाली रानी ने बताई कि मेरा भाई ब्रजेश आईटीबीपी का जवान है, जो इस वक्त बॉर्डर पर तैनात है। छुट्टी नहीं मिलने के कारण घर नहीं आ पाए, इसलिए मैंने उनके तस्वीर पर कुमकुम का टीका लगाकर दीप प्रज्वलित कर राखी बांधकर भगवान से उनके सुरक्षा हेतु प्रार्थना की। आगे बहन ने बताया कि हर साल मेरे फौजी भैया रक्षाबंधन में छुट्टी लेकर घर आ ही जाते थे, ऐसा पहली दफ़ा हुआ है जो कि भाई के कलाई पर राखी नहीं बांध सकी। दो नाबालिग को पंचायत बुलाकर जबरन कराई शादी। यह मामला बांका के चानन प्रखंड की है। कहते हैं प्यार अंधा होता है, लेकिन आज देखने को भी मिला। उम्र तो कच्ची है पर मन है पक्की। कारनामे इतने बड़े जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। आपको उस तस्वीर से रूबरू कराने की कोशिश कर रहा हूं जो आप शर्मसार कहें या बच्चे की नादानी कहें, खुद ही सोच सकते हैं। प्यार की कोई सीमा नहीं होती और कोई उम्र नहीं होती, आपने तो सुना होगा, पर आज देखने को मिल रहा है। कहते हैं कृष्ण भगवान से ही लोगों को प्यार था, लेकिन आनंदपुर ओपी भैरवगंज अंतर्गत दो गांवों के बीच जो घटना हुई वह क्षेत्र में चर्चा की विषय बन गई है। एक गाय चराने वाला चरवाहा अजीत कुमार पिता तुलो यादव उम्र 18 वर्ष कुमरडी नोनिया निवासी ने चरवाहा करने के दरमियान एक लड़की से प्रेम प्रसंग हो गई। यह सिलसिला सालों से चली रही थी। प्रेम करना तो ठीक है, लेकिन जबरदस्ती घर से तीन चार लड़के मिलकर मुंह में कपड़ा ठूसकर उठाकर ले जाना अपराध नहीं तो क्या हुआ, यह बहुत ही बड़ी गुनाह है। लेकिन पुलिस के आंखों में धूल झोंककर पंचायत बुलाकर ना चाहते हुए भी दोनों नाबालिग प्रेमी युगल को शादी कराकर कहाँ का न्याय है। एक तो लड़की की उम्र महज पंद्रह वर्ष की थी और लड़का का उम्र करीब अट्ठारह वर्ष की। जब दोनों नाबालिग प्रेमी का चोरी छिपे प्यार की पर्दा उठा। ये घटना चानन थाना क्षेत्र के अंतर्गत की है, जहां पर एक लड़का को लड़की से गाय चराने के दरमियान प्यार हो जाती है। प्यार की सिलसिला लंबे समय से चल रही थी। जब अजीत कुमार यादव ने लड़की को घर से ही उठा लिया किसी अन्य लड़के के सहारे, तो ये बिल्कुल उचित नहीं है। जब लड़की को खींचकर बाइक पर बैठा रहे थे और वहां से जैसे ही बाइक को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, लड़की के चाचा बालेश्वर यादव ने देखा। ये देखकर अजीत यादव पिता तुलो यादव लड़की को छोड़कर भागने लगा। इसी दरमियान ग्रामीणों ने पकड़कर उनकी शादी गांव के ही हनुमान मंदिर में करा दी।
लेकिन देखने वाली बात यह है कि कच्ची उम्र में शादी करना व कराना कितना बड़ा गुनाह है। देखने वाली बात यह भी होगी कि प्रशासन इस पर क्या विचार करती है। पहाड़नाथ बाबा मंदिर में श्रद्धालुओं का उमड़ा जन सैलाब। मैं आपको बता दूं कि सावन की पूर्णिमा की पूजा करने के लिए हजारों हजार की संख्या में 50 किलोमीटर की एरिया से लोग माता बहनें भाई एवं बुजुर्ग लोग सावन की अंतिम दौर पर पूजा करने के लिए बाबा पहाड़नाथ मंदिर के प्रांगण में जुटे। कोई प्रशासनिक सेवा नहीं रहने के बावजूद भी भक्तों ने काफ़ी शांतिपूर्ण तरीकों से पूजा अर्चना की। मैं आपको बता दूं, पहाड़नाथ मंदिर चांदन प्रखंड के सुइया थाना क्षेत्र अंतर्गत सुइया बाजार से महज पाँच किलोमीटर की दूरी पर पिंडरा गांव से सटे एक पहाड़ पर विराजमान है, जिसकी पूजा कई सालों से चल रही है और इस क्षेत्र में बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है और बहुत दूर दराज से लोग यहां आकर पूजा करते हैं। यहां तक कि सुल्तानगंज से जल भरकर यहां आकर भोले दानी पर जलाभिषेक भी करते हैं। बांका जिला अंतर्गत katoriya प्रखंड के एक सरकारी स्कूल के लापता शिक्षक ब्रह्मदेव यादव को पुलिस ने शनिवार को बरामद कर लिया। शिक्षक ब्रह्मदेव यादव की बरामदगी बेहद नाटकीय अंदाज में हुई। ब्रह्मदेव यादव गत मंगलवार की शाम से ही अपने katoriya प्रखंड अंतर्गत पतलिखा गांव से गायब थे। शिक्षक की पत्नी कुमारी ममता ने अपने पति के अपहरण की आशंका व्यक्त करते हुए पुलिस से उनकी सकुशल बरामदगी की गुहार लगाई थी। कुमारी ममता ने पुलिस को दिए अपने बयान में कहा था कि उनके पति ब्रह्मदेव यादव केरवार गांव स्थित प्रोन्नत मध्य विद्यालय में शिक्षक हैं। मंगलवार की शाम खेत पर जाने की बात कहकर घर से निकले थे, लेकिन वापस नहीं लौटे। बाद में खोजबीन के दौरान खेत पर उनकी मोबाइल मिली, जिसके बाद शिक्षकों के अपहरण की आशंका उन्होंने व्यक्त की थी। इसके पीछे उन्होंने भूमि विवाद की बात भी कही थी। इस बीच शिक्षक ब्रह्मदेव यादव शनिवार को सकुशल बरामद कर लिए गए। उनकी बरामदगी बेहद नाटकीय अंदाज में हुई। पुलिस ने बताया कि झारखंड के दुमका जिला के हसडिया थाना से बरामदगी हुई है। चांदन थाना क्षेत्र के चोरी के बाइक के साथ तीन युवक गिरफ्तार। बीते 19 अगस्त की दोपहर को शक के आधार पर हिरासत में लिए गए पल्सर बाइक समेत सवार तीनों युवकों को चोरी के जुर्म में न्यायिक हिरासत में बांका भेज दिया गया। हिरासत में लिए गए युवकों की तलाशी के क्रम में एक थैले से दो चाकू एवं दो पंजा भी चांदन पुलिस ने बरामद किया था। जानकारी के अनुसार थाना अध्यक्ष रविशंकर कुमार ने बीते 19 अगस्त की दोपहर रेलवे पुलिस के स्टिकर लगी एक बिना नंबर की पल्सर बाइक के साथ तीन युवकों को संदेह के आधार पर हिरासत में लिया था और पूछताछ की जा रही थी। इंजन और चेचिस नंबर के आधार पर निबंधन की ऑनलाइन जांच में वाहन का प्रकार सिटी डिलक्स बताया जा रहा था।
जिला परिवहन विभाग से बाइक के निबंधन की सत्यता की जांच के बाद बाइक फर्जी पाया गया। चोरी की बाइक के साथ हिरासत में लिए गए तीनों युवकों कन्हैया कुमार पिता राजीव साव साकिन घोरघट थाना बरियारपुर जिला मुंगेर, रितीश कुमार पिता सीतो पासवान घोरघट एवं आदर्श कुमार भारती पिता सुभाष कुमार भारती ग्राम चगमंगा बाजार थाना जानकी नगर जिला पूर्णिया के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर बांका जेल भेज दिया गया। इस संबंध में थाना अध्यक्ष ने बताया कि हिरासत में लिए गए तीनों युवक चोरी की बाइक से किसी घटना को अंजाम देने के फिराक में था। Amarpur बस स्टैंड चौक पर कई घंटों से लगा लंबी जाम, जिससे आने जाने वाले राहगीरों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। बस स्टैंड का यह जाम रविवार को 11 बजे से ही लगा था, जो लंबे समय तक रहा। कई गाड़ी कई घंटों तक जाम में फंसे रहे।
जबकि बस स्टैंड।
की चौड़ीकरण को लेकर एक और काम भी चल रहा है, जिससे जाम की समस्या बढ़ती ही जा रही है। रेफरल अस्पताल Amarpur में रेफरल अस्पताल के मैनेजर सुनील कुमार ने आशा कर्मियों के साथ की बैठक। Apps P L I M S apps के विषय में दी विस्तृत जानकारी। रेफरल अस्पताल प्रभारी सुनील कुमार ने बताया कि अब आशा कर्मी भी फैमिली प्लानिंग में अहम भूमिका निभाएगी। अब आशा कर्मी भी खुद से ऐप का इस्तेमाल कर एवं अपने यूजर आईडी से लॉगिन कर फैमिली प्लानिंग संबंधित सामान रेफरल अस्पताल से ले सकती है, जिससे फैमिली प्लानिंग में काफ़ी सहयोग मिलेगी। इस मौके पर अभिषेक कुमार, सुमन कुमार एवं कई स्वास्थ्य कर्मी भी मौजूद थे। Amarpur बस स्टैंड के सौंदर्यीकरण को लेकर काम में आई तेजी, सड़क पर लगे अतिक्रमण हटाए जाने की बात कही एवं रोड के किनारे बड़ा नाला बनाया जा रहा है, जिससे अतिक्रमण वाले दुकान को पीछे किया जाएगा, जिससे रास्ता भी चौड़ा हो जाएगी और बस स्टैंड की सौंदर्य बढ़ाने में काफ़ी मदद मिलेगी। प्रधानमंत्री सड़क चौड़ीकरण के एरिया प्रबंधक रंजीत कुमार ने बताया कि बस स्टैंड को सुंदर बनाने के लिए रोड का चौड़ीकरण का काम चल रहा है। हम लोग इस कार्य को सजग रूप से और जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। मंत्री द्वारा हेल्दी लाइफ सेंटर का उद्घाटन। बांका जिला नगर थाना क्षेत्र के परिसदन रोड में healthy life style wellness centre का उद्घाटन बिहार सरकार के ग्रामीण कार्य मंत्री जयंत राज द्वारा फीता काटकर किया गया। जीवन को स्वस्थ रहने के लिए जानकारियां भी मंत्री ने लिया। हर्बल लाइफ न्यूट्रिशन के बारे में जीएम जितेंद्र कुमार ने बताया, अभी के समय में मांग के आधार पर संतुलित आहार सभी तरह के लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है। संतुलित आहार नहीं लेने के कारण ही शरीर में बीमारियां होती है। इस कार्यक्रम में जिला जदयू अध्यक्ष अमरेंद्र कुमार सिंह, प्रवक्ता द्वारका प्रसाद मिश्र, प्रमोद सिंह वेल्डन सहित दर्जनों कार्यकर्ता उपस्थित थे।
सलेमपुर पंचायत बिशंबर चक वार्ड नंबर तीन के काली स्थान के प्रांगण में शिव चर्चा का आयोजन किया गया। शिव चर्चा में काफ़ी लोगों की भीड़ जुटी हुई थी, जिसमें भगवान शिव की आराधना करके लोग अपनी अपनी मन्नतें मांग रहे थे। श्रद्धालुओं की भक्ति भगवान शिव के प्रति इतनी अधिक हो गई है कि लोग हमेशा शिव की भक्ति में लीन रहते हैं। भगवान शिव की आराधना करते इसी क्रम में भगवान शिव की पूजा अर्चना के लिए सलेमपुर पंचायत के मुखिया अर्चना देवी मंदिर के प्रांगण में पहुंचकर भगवान शिव की आराधना की और कई ग्रामीण सीता देवी, सोनी देवी एवं अनेकों श्रद्धालु भी शिव की कथा को सुनकर लाभ लिए। रक्षाबंधन भाई बहन का महत्वपूर्ण पर्व है, जहां एक और बहन भाई की कलाई पर राखी बांधकर सलामत रहने की मन्नत मांगती है और भाई भी बहन के जीवन पर्यंत रक्षा करने की कस्में खाते हैं। आज इसी कड़ी में कोरोना काल में ऑक्सीजन की किल्लत को देखते हुए Barahat प्रखंड की कई महिलाओं ने वृक्ष की डाली को राखी बांधकर ऑक्सीजन की रक्षा के लिए मन्नतें मांगी, जिससे कभी भी किसी की ऑक्सीजन की कमी से जान नहीं जाए। ये पहल कोरोना को मात देने में शायद रामबाण सिद्ध होगा, कहना अनुचित नहीं होगा। बिहार सरकार के कैबिनेट मंत्री शहनवाज हुसैन जी का अंग की धरती पर चादर देकर स्वागत किया गया। bhagalpur के विकास पुरुष पप्पू यादव और बाढ़ पीड़ित वार्ड नंबर चार, वार्ड नंबर तीन, वार्ड नंबर दो, वार्ड नंबर एक के वार्ड सदस्यों ने समस्या से अवगत कराया। शहनवाज जी ने कहा, सभी को सहायता मिलेगा, बाढ़ में सभी बेघर हो गए हैं, जल्द से जल्द राहत मिलनी चाहिए। मौके पर जियाउर रहमान, रोहित पांडे, शाहिद, बबलू, मोहम्मद कलीम, जॉनी, मोहम्मद मुन्ना के साथ कई ग्रामीण मौजूद थे। प्रखंड Barahat थाना अंतर्गत तारापगाड़ गांव में मुहर्रम के दूसरे दिन भी बड़े ही धूमधाम से मुहर्रम पर्व को मनाया गया, जिसमें लाठी, तलवार, वर्छा आदि शस्त्रों का प्रदर्शन किया गया, जिसमें छोटे छोटे बच्चे, बूढ़े, जवान तरह तरह के खेल को दिखाते हुए मुहर्रम खेला। मौके पर महिलाएं, पुरुष, बच्चे रात भर जगकर इस कार्यक्रम का आनंद लिया।